जैहिन दोस्तों बिहार होम गार्ड अभियार्थियों के लिए दो महतपूर जनकारी लेकर आगया हूँ जो कि इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को जनकारी देने वाला हूँ दोस्तों क्या है जनकारी क्या है खबर जानने के लिए वीडियो में लाश्ट तक आप बने रहें अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब करके दोस्तों के पास भी सेर कर दे क्योंकि यहाँ पर जो भी जनकारी आपको मिलने वाली है सही जनकारी मिलने वाली है तो चलिये बिना देर की विडियो इस्टार्ट करते हैं और सभी जनकारी को बारी की से समझते हैं दोस्तों देखिए आज ही का यह खबर है जो की प्रभाद खबर में यहाँ पर यह न्यू जाया है दोस्तों सरकार चाहती है जो भी होमगाड जवान है उन्हें चूस्त दुरुस्त किया जाए और बिहार पुलिश तरह बनाया जाए दोस्तों यहाँ पर देखिए अब आपको ड्यूटी के दोरान 217 एसे लार और इनसास जैसे अब बड़े-बड़े हत्यार से होमगाड जव भी यहाँ पर बहुत तगड़ा दिया जा रहा है आपको सब कुछ समझाने वाला हूं कहां कहां आपको ड्यूटी मिलने वाला है तो आप वीडियो में लाश तक बने रहे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं होमगाड जवानों को चूस्त बनाने के लिए वाकादा तेज ह हो गई है होमगाड मुकाले में मिले निर्देश पर जीला में 200 जवानों को आधुनिक हत्यार दोस्तों यानि आधुनिक जो भी हत्यार है उसे चलाने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेनिंग में कि जो भी आपको होमगाड जवान है अब पहले के तरह नहीं कि आपको वर्दी इधर आपको ढीला है और इधर टाइट है तो ऐसा नहीं अब सभी होमगाड जवान भिहार पुलिस के तरह एकदम चुस्त दुरुस्त होने जा रहा है यहाँ पर देख सकते ह जिला सामादेश्टा सा अगनी सामक अधिकारी अखलेस कुमार ठाकू ने बताया कि संबेंदसी जगह जैसे बैंक, सुरक्चा, क्रेंसी, चेस्ट, सुरक्चा, डांक की सुरक्चा के अलामा बिधी बिवास्ता की जिमदारी होंगाड के कंदे पर रहती है इन आस्थानों पतेनात किये गए जवानों को विशेश्ट ट्रेनिंग के लिए भेजा गया है यानि दोस्तो इस जगह पर जो भी आपको जवान रहते हैं इसके कारण उन लोक को चुस्त दुरुस्त बनना रहता है क्योंकि दोस्तो बैंक में भी काफी जगह आप है देखे होंगे 120 दिन के ट्रेनिंग भी होता है यहाँ पर अभी मुझपरपूर में 120 दिन का प्रेस्टन लिए रहे जिसमें आपको जैसे ही उनका ट्रेनिंग समाप्त होगा उनक जवानों को बैंक डांक घरों में यहाँ पर देख सकते हैं बैंक डांक और करेंसी चेट सुरक्षा में प् बिधी बिवस्ता में और आपको 43 बिधी बिवस्ता पटना भेज जाएंगे हैं यानि दोस्तों चैसे कि आपको कोट हो गया उसमें भी होमकार्ट जवानों की अब तैनाती होती है जिसके कारण यहाँ पर उनको विशेश्ट ट्रेनिंग दिया जाता है पटना भेज गया 47 जवानों को मंडल कारा यानि जो आपको मंडल कारा होता है जिले में उसमें यहाँ पर 47 जवानों को है सहार सा भेजा गया है 26 जवानों को बैंक में 10 जवानों को डूटी डाग घर में और 62 जवानों को उतपाद विभाग 10 जवानों को बिधुत विभाग 25 जवानों को मै होमगाड जवानों के संक्या 1113 है जिसमें 200 जवानों की ट्रेनिंग मुझभरपूर एवं 113 जवानों के ट्रेनिंग सारसा के बरिया ही इस्थित कैम्प में चर्राहगरी वाइनी नौ युक महिला और पूस दोनों को होमगाड जवानों को आर्मी के तर्ज पर आपको यहां पर परसिक्षित किया जा रहा है दोस्तों आर्मी के यहां सुभिदार भी सबी जगे ट्रेनिंग दे तरह हैं तो यहां पर पहली के तरह दोस्तों अब होमगाड जवान नहीं रहे आप लोग भी अगर होमगाड में जाते हैं तो आप एक तरह से बिहार पुलिस के तरह ही यहाँ पर दिखने लगेंगे, यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं, दिया ज़रा चार महीने के कड़ी परिश्णम के जवान खुद को फिट कर नए हतियार जनकारी के बाद लोटेंगे, फिर उनके पोसाक और डिट्यू के अंदाज में फरक दिखने मिलेगा, दोस्तों यहा हम कहाना चाहता हूं कि अगर होमगार्ट जवान को बिहार पुलिस के तरफ बनाया जा रहा है, तो यहाँ पर इनको उसी के तरफ सुविदाभी सरकार को देना चाहिए, सभी सुविदा से less होना चाहिए, क्योंकि होमगार्ट जवान उतना ही duty कर सकते हैं, जितना एक बिहा लगा दोस्तों जरूर कमेंट करके बताईएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिं नमस्कार